खबर का 9 सेह जहां एक नव विवाहिता जिंदगी और मौत के बीच की जंग करीब 9 महीने बाद हार गई दहेज रोभी ससुराल वालों ने गर्भवती विवाहिता की पिटाई की थी पिट में चोट आने के बाद विवाहिता का गर्भवताथ हो गया था और गर्भवताथ के बाद से ही महिला गंभीर बिमारी से कैस्थ हुई थी 9 महीने इलाज चलने के बाद बिवाहिता की मौत हो गई है तो परिजन बिवाहिता का सब लेकर पुलिस कप्तान कारेले पहुँच गए है बताया जाता है कि कई महीनों बाद बिवाहिता का मुकदमा दर्ज हुआ था वही मौत हो जाने के बाद भी आज तक आरोपी ससुराली जनों पर कोई कारिवाही नहीं हुई है ग्रामिडों ने सब रख कर पुलिस कारेले में हंगामा कर दिया है विश्णुगर्थाना छेत्र का मामला बताया जाता है क्या नाम है अपका क्या हुआ था आप लुश्टब लेकर यहां पर आज क्या हुआ था उसको उसके प्रेट में बच्चे अपन रहा तकर नहीं मिले बच्चा था दिपक्त के तकाई प्रेशन देगी उनकी माता मीना देगी इन चाहर लोगों ने एक राह करके बारा और तेरा दिसंबर को 2021 इतना मारा पेटा लोगी बच्ची की बच्ची पेट में सुजन आई पेट में दर्द हुआ बच्ची गरब पाथ हो गया बच्ची फुन कमी हो पाथ हो गया बच्ची को इनों 15 द्रह लोगा इकीस को गष्टे एसी लिखा दिया शामाई लिये थोन गया राहा कि ने फोन किया फर हम गये चलकर अपने बच्ची दिखाया में यह इसकी हल से ने लिए आप लेगे पर लिए अगे दिखानी आरा में आप लेगे पर लिए पुलिस से सिकायद की थी जी जब गर्वार में निकाला जी जी कई बार की इस परावर सिकायद करते हैं करते करते तब 21 जलबरी दूह यार 25 दिमा लिका दिया तरह फिर वो क्यार में आगा मैं तीन बोस्तों पर चड़वाई आप उसके बाद बच्ची को हम जाइसे बच्ची की मौत कैसे हुई बच्ची की मौत ऐसे हुई लखनों को हम लेक ने तो बच्ची खड़ी नहीं हो पा रही थी बरावर दवाई पर ही भरत रही तो 15 दिवंबर अब बच्ची किया जा करें था कब बच्ची किया था खतम कब हुई है तो एसपी आफिस क्यों लेकर आई आई है किसी लिए लेकर आया क्या मांग है करें चाहरा मरते मरते मीकी मर्द जूबाई नहीं हो रही है था एंसे लेकर थाना ओना पर आलोप्यर आपको दविश्रमाइन पालता हें लड़की कि साधि कहां की थी ठाह्ना आ विस्नुग्र थाने का ये देश मामने को ने गए ये जिया कहा वहां के प्रेसान मुकतमत लिखी जाएगा इस तरीके हम कई